Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो आज हम करने वाले हैं हिंदी व्याकरण के कुछ ऐसे ही प्रश्न जो हमने लास्ट वीडियो तक किए थे और जिससे कि आपकी तैयारी जो है वो और मजबूत हो जाएगी। और कल से हम प्रैक्टिस करेंगे टॉपिक वाइज, जिसमें कल सभी बच्चे जो हैं वो संज्ञा का टॉपिक पढ़कर आएंगे और उससे संबंधित सभी प्रश्न जो है वो करके आएंगे। ठीक है, तो जो वीडियो लास्ट ईयर मैंने डाला था जो कि reet से संबंधित था कि reet का एग्ज़ाम जो है वो अभी होगा नहीं होगा। देखिए, यदि मैं ऐसा कह देती हूँ कि अभी नहीं होगा, आप लोग बिल्कुल तैयारी नहीं करोगे, और क्योंकि कई बच्चे मान लेते हैं कि तैयारी जो है वो अब हम करेंगे जब एग्ज़ाम की डेट आ जाएगी। तो देखिए, वो लोग जो है वो बिल्कुल भी एग्ज़ाम को क्रैक नहीं कर पाएंगे, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो भूल जाएंगे। तो तैयारी जब भी हो सकती है आपकी जब आप बिल्कुल ये मान लें कि हाँ हमारा एग्ज़ाम जो है वो नज़दीक है। तो इसी तैयारी के साथ हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का क्वेश्चन वन। देखिए फटाफट से, जो कि मुहावरे से संबंधित है, चिराग तले अंधेरा, इससे क्या अभिप्राय है? अपनी बुराई न देखना, प्रकाश करना, बात का छिपाना या पता न करना। चिराग तले अंधेरा से क्या अभिप्राय है? अपनी बुराई न देखना, प्रकाश करना, बात का छिपाना या पता न करना। और देखिए, reet से संबंधित कोई भी नोटिफिकेशन बिल्कुल अभी नहीं आया है, ठीक है, तो जब आएगा तभी हम उसकी बात करेंगे। तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा, चिराग तले अंधेरा का अभिप्राय पता न करना ये नहीं होगा, बात का छिपाना यह भी नहीं होगा, प्रकाश करना भी नहीं होगा। आंसर क्या होगा? अपनी बुराई न देखना। ठीक है, जैसे एक चिराग जलता है तो उसके नीचे जो है अंधेरा होता है, उसे यह नहीं पता होता है, लेकिन वह सभी को रोशनी दे रहा होता है, तो वो सोचता है कि सभी रोशनी जो है उसके द्वारा दी गई है, उसके तले अंधेरा नहीं है। ठीक है, इसी तरीके से अपनी बुराई ना देख पाना। कई इंसान जो होते हैं वो अपनी अच्छाइयां जो हैं वो लोगों को बताते हैं, लेकिन उनके ही अंदर कितनी बुराई है यह उन्हें नहीं पता होता है। निम्न में से एक प्रत्यय से निर्मित शब्द नहीं है। न्यायिक, अधिक, ऐतिहासिक और शैक्षणिक। तो इनमें से आपको बताना है कि जिसमें एक प्रत्यय जो है वह नहीं लगा है, ऐसा शब्द। तो यदि हम अंत में देखें तो देखिए यहाँ पर भी एक आपको लग रहा है, यहाँ पर भी अधिक में एक लग रहा है, ऐतिहासिक में भी एक लग रहा है और शैक्षणिक में भी एक लग रहा है।
तो यहाँ आंसर जो है वो क्या रहेगा? आंसर बिल्कुल रहेगा अधिक, ठीक है? अधिक जो है वो अपने आप में ही एक शब्द है, इसमें एक प्रत्यय जो है वह नहीं लगा है। बाकी न्यायिक में, न्याय में एक प्रत्यय लगने पर बना न्यायिक, देखिए जब भी एक प्रत्यय लगता है तो पहले स्वर या व्यंजन में क्या हो जाती है? वृद्धि हो जाती है, ठीक है? इसी तरीके से इतिहास में एक प्रत्यय लगते ही क्या बन गया? ऐतिहासिक बन गया। शैक्षणिक में, शिक्षण में एक प्रत्यय लगा, क्या बन गया? शैक्षणिक बन गया, ठीक है? तो एक प्रत्यय के लगते ही पहले स्वर या व्यंजन में क्या हो गई? वृद्धि हो गई। ये चीज याद रखिएगा। अभिज्ञ का विलोम शब्द है। अभिज्ञ का विलोम शब्द क्या होगा? भिज्ञ होगा, अनभिज्ञ होगा, सुविज्ञ होगा या अनभिज्ञ होगा? तो फटाफट से सोचिए, अभिज्ञ का विलोम शब्द क्या होगा? तो देखिए REET में प्रश्न जो है वो इसी तरीके के पूछे जाते हैं। तो यहाँ अभिज्ञ का विलोम क्या होगा? क्या भिज्ञ होगा, अनभिज्ञ होगा, सुभिज्ञ होगा या अनाभिज्ञ होगा? तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा, देखिए आंसर रहेगा अनभिज्ञ, ठीक है? अभिज्ञ का विलोम अनभिज्ञ होगा। तो यदि ए ऑप्शन को मानते हैं कि अभिज्ञ का विलोम भिज्ञ होगा, देखिए दोनों का अर्थ ही क्या है? जानना। ज्ञ का अर्थ क्या होता है? जानना, ठीक है? अभिज्ञ हो या भिज्ञ हो, दोनों का एक ही अर्थ है, याद रखिए, ठीक है? और अभिज्ञ में आगे अन लग गया तो क्या बन गया? अनभिज्ञ बन गया। तो ये इसका हो गया अपोजिट। निम्न में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग नहीं है? दाल, माई, गर्दन और दर्द। तो बिल्कुल जैसा कि मैंने आपको बताया है, इनको वाक्य में प्रयोग करके देखें, आपको तुरंत इसका उत्तर मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पर क्या रहेगा आंसर जो है स्त्रीलिंग नहीं है, तो ये रहेगा आंसर दर्द, ठीक है? क्योंकि दर्द तो हो रहा है और गर्दन कट गई, माई वहाँ खड़ी है, दाल रखी है, ठीक है? ऐसे आपको प्रयोग करके देखना है कोई भी वाक्य आप बनाकर। निम्न में से कौन सा एक वचन है? अच्छे लेखक, कौन सी कृतियाँ अपनी मातृभाषा या अन्य देशों। देखिए ये क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है कि निम्न में से कौन सा एक वचन है।
तो बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पर बिल्कुल साफ साफ दिखाई दे रहा है कि ऑप्शन बी जो है कौन सी कृतियां, ये तो आपका बहुवचन है। डी ऑप्शन है अन्य देशों, यह भी बहुवचन है। यहाँ देखिए ए ऑप्शन और सी ऑप्शन, जिसमें ए ऑप्शन अच्छे लेखक, तो अच्छे लेखक में बहुत सारे लेखकों की बात हो रही है, यह भी नहीं है, तो हमारा आंसर रहेगा अपनी मातृभाषा। नेक्स्ट है क्वेश्चन सी, इनमें सर्वनाम से बनी भाववाचक संज्ञा है। समता, ममता, बड़प्पन या लड़कपन। तो इनमें से सर्वनाम से बनी भाववाचक संज्ञा कौन सी है? तो सर्वनाम पता है आपको, जो कि संज्ञा के बदले प्रयुक्त होता है। तो यहाँ पर देखिए बिल्कुल भाववाचक संज्ञा बन रही है सर्वनाम से। तो यहाँ आंसर आंसर जो है वो रहेगा ममता, ठीक है, जो कि मम से बना है, मम यानी मेरा, तो ये क्या है सर्वनाम, और इससे भाववाचक संज्ञा बनी ममता, ठीक है, जिसे हम क्या महसूस कर सकते हैं। इसके अलावा समता नहीं है, बड़प्पन में बड़ा जो है वो संज्ञा से बनी भाववाचक है, लड़कपन में लड़का से बना है भाववाचक संज्ञा, ठीक है। चलिए, निम्न में से द्वंद्व समास है, हरा सघन, नीचे ऊपर, नील कमल या लाल मूर्ख नहीं लाल सुर्ख। तो इनमें से द्वंद्व समास कौन सा है? तो द्वंद्व समास का क्या है, दोनों ही पद जो हैं वो प्रधान होते हैं, चाहे वो प्रथम पद हो या दूसरा पद हो। तो अब सोचिए यहाँ पर सही आंसर क्या रहेगा। तो देखिए यहाँ जो आंसर रहेगा वो रहेगा आपका नीचे या ऊपर, ठीक है, नीचे और ये लगा हुआ है आपके, इसका अर्थ है या ऊपर। तो ये कौन सा है, ये वैकल्पिक द्वंद्व समास है। इसके अलावा हरा सघन, जो हरा है जो सघन है, दोनों ही विशेषण है, तो ये कर्मधारय समास हो गया। नील कमल, नीला है जो कमल, ठीक है, ये भी क्या हो गया, कर्मधारय समास हो गया, ठीक है, विशेषता बताई जा रही है। लाल सुर्ख, जो लाल है जो सुर्ख है, तो दोनों ही क्या है, विशेषण है, तो इसीलिए ये भी कर्मधारय समास है। तो तीनों ही कर्मधारय समास के उदाहरण है, ये याद रखिएगा। और द्वंद्व समास का उदाहरण है नीचे या ऊपर। भानु धन उदय, निम्न में से उपयुक्त संधि शब्द होगा। भानुदय, भानोदय, भानुदय और भान्योदय। तो ये भी लिखिए, ये कौन सा संधि विच्छेद है, कौन सा संधि का प्रकार है और इससे कौन सी संधि बन रही है।
तो यहाँ पर कौन सी संधि है ये? भानु प्लस उदय, ठीक है। यहाँ पर क्या है? छोटा उ, उसके बाद है फिर छोटा उ, छोटा उ और छोटा उ मिलकर क्या बनेगा? बिल्कुल बनेगा बड़ा उ। कौन सी है? दीर्घ स्वर संधि। तो इसका होगा ऑप्शन नंबर सी सही आंसर। महेंद्र शब्द में संधि का सही विकल्प है दीर्घ स्वर संधि, वृद्धि स्वर संधि, यण संधि या गुण स्वर संधि। तो कौन सा सही होगा सोचिए। महेंद्र शब्द में संधि का सही विकल्प क्या होगा? तो कई बार आप लोगों ने किया होगा। तो यहाँ पर क्या रहने वाला है आपका आंसर? दीर्घ स्वर संधि, वृद्धि स्वर संधि, यण संधि या गुण स्वर संधि। तो बिल्कुल यहाँ आंसर रहेगा गुण स्वर संधि, ठीक है, क्योंकि देखिए महाधन इंद्र, आ और ई मिलकर क्या बनता है? ए बनता है, और यह गुण स्वर संधि का उदाहरण है। नेक्स्ट देखिए टेन क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा शब्द बहुवचन में प्रयुक्त होता है? शिशु, भक्ति, पुस्तक और प्राण। देखिए ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया हुआ है, आपका क्वेश्चन नंबर टेन कि निम्न में से कौन सा शब्द बहुवचन में प्रयुक्त होता है? शिशु, भक्ति, पुस्तक या प्राण। तो केवल बहुवचन में प्रयुक्त होता है, ऐसा यहाँ पर पूछा गया है। तो देखिए शिशु क्या है? एक वचन है, इसका बनता है शिशुओं, ठीक है। उसके बाद भक्ति जो है क्या है? ये एक वचन है, बहुवचन नहीं है। पुस्तक, पुस्तक का पुस्तकों, पुस्तकें बनता है, लेकिन प्राण, प्राण क्या है? निकल गए। एक व्यक्ति के यदि प्राण निकल गए, दो व्यक्ति के प्राण निकल गए, तब भी क्या रहेगा? प्राण निकल गए। तो ये बहुवचन में ही प्रयुक्त होता है हमेशा, ठीक है। और पुस्तक जो है यह दोनों में प्रयुक्त होता है, एक वचन बहुवचन। और भक्ति जो है वो केवल एक वचन में प्रयुक्त होती है। रामायण शब्द में सही संधि का चयन करें। दीर्घ स्वर संधि, दीर्घ स्वर एवं व्यंजन संधि, व्यंजन संधि या गुण संधि। देखिए कभी भी संधि करें तो उसके बाद जो भी संधि कर रहे हैं उनका अर्थ जो है वह भी पता होना चाहिए, ठीक है।
चलिए, तो यहाँ रामायण शब्द में सही संधि जो है वो है आपकी दीर्घ स्वर संधि। और वो कैसे है? रामायण यानी राम धन अयन, ठीक है, णा नहीं होगा, क्या बनेगा? न, राम धन अयन। अब आप सोचेंगे कि यहाँ पर तो बड़ा आ है, रामा, ठीक है, तो आयन होना चाहिए था, तो वो क्यों नहीं हुआ? तो उसका भी रीजन है। देखिए, अयन और आयन ये दोनों ही क्या हैं? शब्द हैं और इनके अर्थ हैं। अयन का अर्थ होता है मार्ग या चलना या किसी का चरित्र, ठीक है, और रा और आयन जो होता है उसका अर्थ होता है परमाणु या विद्युतीकरण। तो यदि हम करते राम धन आयन तो क्या होता? राम का परमाणु या राम का विद्युतीकरण। तो ये बिल्कुल गलत अर्थ में जाता है, क्योंकि हमें पता है रामायण क्या है। तो क्या है? राम का मार्ग है, ठीक है। तो राम धन अयन जो है इसीलिए सही होगा, और ए और ए मिलकर क्या बना? दीर्घ स्वर संधि। निम्न में से विशेषण शब्द है नारी, सुबह, पिता, पैतृक। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि विशेषण जो है वो पता लगाया जा सकता है संज्ञा, सर्वनाम या क्रिया से पहले लगता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इनमें से विशेषण शब्द जो है कौन सा है, तो यहाँ पर आपने प्रयोग कर लिया होगा। अब देखिए नारी, नारी क्या है? संज्ञा है, ठीक है, तो ये विशेषण नहीं है। सुबह, सुबह भी संज्ञा है। पिता, पिता भी संज्ञा है, लेकिन पैतृक संपत्ति, संपत्ति से पहले क्या लगा? पैतृक। पिता से पहले नहीं लगेगा कुछ, सुबह से पहले भी नहीं, नारी के पहले भी कुछ नहीं, ठीक है। अगर लगता तो यहाँ सुंदर होता, अगर तो सुंदर नारी हो सकता था। तो इसीलिए ये तीनों जो हैं वह संज्ञा है, और जबकि पैतृक जो है वह क्या है? विशेषण है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टीन, देश की हानि जयचंदों से होती है, रेखांकित में संज्ञा है जातिवाचक, व्यक्तिवाचक, भाववाचक या द्रव्यवाचक।
तो कल हम करने वाले हैं संज्ञा का टॉपिक, वहाँ हम इसे और भी अच्छे से समझेंगे। यदि आपका कोई भी कंफ्यूजन होता है तो उन क्वेश्चन के माध्यम से आपका क्लियर हो जाएगा। तो देश की हानि जयचंदों से होती है। तो देखिए ये जयचंदों जो है यह क्या है? यह जातिवाचक संज्ञा है। और वो क्यों है? क्योंकि यहाँ पर उस जयचंद की बात नहीं हो रही है, उस जयचंद की तरह उन लोगों की बात हो रही है जिनसे हानि देश को हो रही है। ठीक है, तो यहाँ पर जातिवाचक संज्ञा होगा। समन्वय शब्द में प्रयुक्त सही उपसर्ग होगा। सम, सम और अनु, समन्वय और समान। तो यहाँ पर सही उपसर्ग का चयन करना है। तो यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर रहेगा आपका बी। ठीक है, ऑप्शन बी रहेगा। कैसे बनेगा ये? सम और अनु और अय। ठीक है, यहाँ दो उपसर्ग हैं, याद रखिए इसमें दो उपसर्ग हैं। सम जो है इसमें देखिए विसर्ग लगा हुआ है, नी, नीचे हलंत लगा हुआ है, इसका मतलब इसका अ जो है ये यहाँ पर है अनु में। ठीक है, उसके बाद ये उ है, उ और आ मिलकर क्या बनता है? व बनता है। तो सम धन अनु धन अय। ठीक है, तो दो उपसर्ग हैं यहाँ पर। इति शब्द का विलोम होगा अथ, आदि, अंत और प्रारंभ। तो यहाँ पर बिल्कुल आंसर जो है वो रहेगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, तो इति शब्द का विलोम होगा अथ। तो इन पंद्रह में से आपने कितने सही किए हैं, कितना आपको क्लियर हुए हैं क्वेश्चन, आप ये बताइएगा। और नेक्स्ट टॉपिक जो है वो संज्ञा का आप पढ़कर आइएगा, ठीक, क्योंकि कई बच्चे बोल रहे थे मैम इसको भी टॉपिक वाइज ही करवाइए जैसे आप geography में करवा रहे हो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.